सो ही गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे होंडा की ऑल न्यू अपकमिंग 2024 होंडा की CBR150R के बारे में, जो कि एक फुल्ली फेयर्ड स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक है। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में होंडा लवर इस CBR150R का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, जिसको होंडा ने इंडियन टू व्हीलर मार्केट में अभी तक लॉन्च नहीं किया है। ये बाइक इंटरनेशनल मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, काफ़ी अच्छी सेल अचीव की है और काफ़ी टाइम से अवेलेबल है, जिसको होंडा लवर काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि होंडा इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में भी लॉन्च करे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको होंडा की CBR150R के बारे में सारी डिटेल देने वाला हूँ। ये बाइक होंडा की तरफ से लॉन्च होगी 2024 में या नहीं होगी, और इस बाइक के अंदर होगी तो क्या क्या फीचर देखने को मिलेंगे, और ये bike Indian two wheeler market में ऑन रोड कितने Price तक की पड़ेगी। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं बाइक की परफॉर्मेंस के बारे में। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में आपको पता है कि होंडा की तरफ से काफ़ी ज़्यादा लाइक डिले हो रही bikes, like naked sport segment की बाइक भी लाइक होंडा की तरफ से अवेलेबल नहीं है मार्केट में, जो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती हो, और ना ही दोस्तों स्पोर्ट्स सेगमेंट की तो कोई भी नहीं है अवेलेबल। ओके, तो दोस्तों होंडा की CBR150R को बहुत जल्द लॉन्च करने वाला है होंडा। इसमें 149.4 सीसी का single cylinder liquid cooled engine दिया जाएगा एंड दोस्तों साथ ही 16.09 एचपी की पावर ऑफर करेगा इंजन, 13.7 न्यूटन का टॉर्क दिया गया है। बाइक में BS6 compliant engine है विद OBD2 sensor के साथ, 6 स्पीड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन दिए गए हैं एंड बाइक में आपको side stand engine cut off switch का फीचर भी दिया गया है एंड बाइक में आपको असिस्टेंट स्लीपर क्लच देखने को मिलेगा। नो डाउट बाइक का इंजन आपको काफ़ी ज़्यादा रिफाइन और रिलायबल देखने को मिलेगा। होंडा की तरफ से इसमें भी आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन दिए गए हैं इस वजह से, जिसकी वजह से आपको राइडिंग करते समय स्मूथनेस फील होगी। बाइक के फ्रंट में आपको लाइक अपसाइड डाउन नहीं इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फ्रंट फोक्स देखने को मिलेंगे गोल्डन फिनिशिंग के साथ। रियर पार्ट में आपको swing arm with monoshock ProLink system suspension देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। होंडा की ये बाइक आपको डायमंड ट्रस फ्रेम पर देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस बाइक में डायमेंशन भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, पावर टू वेट रेशो काफ़ी अच्छा है, पावर के अकॉर्डिंग बाइक काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। 139 केजी का कब वेट है बाइक में एंड दोस्तों 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, 782 mm की आपको सीट हाइट दी गई है, 160 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। बाइक में fully digital plus LCD type का इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें बाइक से रिलेटेड सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर्स शो हो जाएंगे। एंड दोस्तों इलेक्ट्रिकल फीचर्स के बारे में बात करें तो बाइक के अंदर ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप देखने को मिलेगा। लाइक बाइक में डुअल प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेगा एंड दोस्तों टेल लाइट भी एलईडी दी जाएगी। बाइक के फ्रंट और रियर दोनों ही आपको like turn signal light like indicator आपको एलईडी देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में आपको यामाहा की R15 B4 के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं, यामाहा की R15M में देखने को मिलते हैं। ओके, बाकी बात करें बाइक के ब्रेक्स एंड टायर के बारे में तो काफ़ी अच्छे super wide tubeless tyre offer किए गए हैं with dual channel ABS। No doubt front में आपको 200 mm की वेवी की सिंगल डिस्क प्लेट देखने को मिलेगी और रियर पार्ट में भी आपको 220 mm की वेवी की सिंगल डिस्क प्लेट देखने को मिलेगी with dual channel ABS. No doubt safety के पॉइंट ऑफ व्यू से बाइक काफ़ी अच्छी रहने वाली है। जी हाँ, इसमें आपको dual channel anti lock braking system का फीचर देखने को मिलेगा और ये बाइक माइलेज वाली रहने वाली है। लाइक इसमें आपको काफ़ी अच्छा माइलेज ऑफर किया जाएगा। ये बाइक बड़े आराम से आपको 45 टू 50 के एम पी एल के अराउंड माइलेज ऑफर कर देगी, जैसे कि आपको यामा की R one five B four कर देती है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं, बाइक में काफ़ी अच्छे फीचर दिए जा रहे हैं एंड बाइक के एरोडायनेमिक्स लुक्स डिजाइन स्टाइल आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे होगे, जो कि पर्सनली मेरे को तो काफ़ी अच्छे देखने में लग रहे हैं। ये bike Indian two wheeler market में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगी बिकॉज बाइक के लुक्स डिजाइन स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। बाकी बाइक में आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलेगी, pre installed rear view mirrors देखने को मिलेंगे एंड बाइक का एग्जॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा बल्कि है। एंड दोस्तों टायर सेक्शन तो मैंने आपको बता ही दिए हैं। बाकी दोस्तों इसमें आपको ग्रैब रेल भी दिए गए हैं। एंड दोस्तों ये बाइक आर वन फाइव को सिर्फ एक ही वजह से कम्पीट कर सकती है कि इसमें आपको फीचर्स तो काफ़ी सारे दिए गए हैं, बट दोस्तों इस बाइक के Price यामा की R one five B four से काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल रहने वाले हैं इंडियन टू व्हीलर मार्केट में, जिसकी वजह से लाइक काफ़ी सारे टू व्हीलर लवर इस बाइक को कंसीडर करेंगे, जो भी स्पोर्ट बाइक लवर हैं, क्योंकि दोस्तों इस बाइक के Price आपको थोड़े से कम देखने को मिलेंगे और इंडियन टू व्हीलर मार्केट में जहां जिस बाइक के Price थोड़े से कम देखने को मिलते हैं डेफिनेटली ऑडियंस उसी की तरफ जाती है। इस बाइक के Price आपको 2 लाख के अंदर देखने को मिलेंगे, जबकि Yamaha R one five B four और आर वन फाइव एम दो लाख पच्चीस हज़ार और दो लाख तीस हज़ार के अराउंड देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिफरेंस हो जाएगा इस बाइक में और उस बाइक में, जबकि पावर लाइक सेम ही आपको ऑफर की जा रही है दोनों बाइक्स के अंदर। तो डेफिनेटली होंडा की C B R one fifty R Indian two wheeler market में काफ़ी ज़्यादा सेल अचीव कर लेगी, जिसकी वजह से इस बाइक का लोग वेट भी कर रहे हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। होंडा की C B R one fifty R से रिलेटेड कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.